Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है, during the first world war the gross value of the workers income fell significantly, explain. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि First world war यानी कि पहले विश्व युद्ध के दौरान जो वर्कर्स हैं, जो लेबर्स थे, जो काम करते हैं, तो उन वर्कर्स की जो इनकम थी, उसकी जो कुल वैल्यू थी, ग्रॉस वैल्यू थी, वो काफी हद तक के गिर गई थी, यानी कि कम हो गई थी। जितनी भी उन वर्कर्स की इनकम थी वो इनकम अब कम हो गई थी। तो इस चीज को आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, अगर हम नाइनटीन सेंचुरी के स्टार्टिंग स्टार्टिंग में अर्ली नाइनटीन सेंचुरी की बात करते हैं तो उस समय जो वर्कर्स थे उन वर्कर्स के काम के वजह से जितना उनको भाड़ा देते थे, जो वेजेस मिलता था, वो कुछ हद तक के बढ़ गया था। लेकिन जो वर्कर्स के वेलफेयर यानी कि उनकी अच्छाई के लिए, उनके कल्याण के लिए, उनकी भलाई के लिए जो कहानियां हैं, जो बातें हैं, वो बहुत ही कम सुनने को मिलती है। क्योंकि अगर हम एवरेज फिगर्स यानी कि एवरेज आंकड़ों की बात करते हैं तो ये जो एवरेज फिगर्स हैं ये एक्चुअली छुपाते हैं कि जो ट्रेड्स हैं, जो बिजनेस हैं, उनके बीच के जो अंतर हैं उनको छुपाता है। और इसके साथ ही साल दर साल यानी कि बहुत सालों से जो ये फ्लक्चुएशन है, जो ये उतार चढ़ाव है, जो वर्कर्स की इनकम को जो लेकर के बात है, जो उनकी उतार चढ़ाव है, जो सैलरी कम ज्यादा मिल रही है, जो वेजेस है, जो भाड़ा है, जो उनको कम ज्यादा मिल रहा है, तो इस बात को छुपाया जाता है इन एवरेज फिगर्स के जरिए, इन एवरेज आंकड़ों के जरिए। इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल के द्वारा कि First world war के दौरान जब चीजों के प्राइस एकदम से ज्यादा बढ़ गए थे, बहुत तेजी से बढ़ गए थे, तब जो वर्कर्स की जो ग्रॉस वैल्यू थी, जितनी उनको सैलरी या वेजेस मिलती थी, वो बहुत तेजी से उनकी जो कमाई थी वो कम होने लग गई थी। और तब भी वो उतने ही पैसे कमा रहे थे, उतना ही उन्हें वेजेस मिलता था, भाड़ा मिलता था जितना उन्हें पहले मिलता था। एक्चुअली जब सब चीजों के प्राइस बढ़ रहे थे तो इनके वेजेस भी बढ़ने चाहिए थे, बट क्योंकि उन्हें उतना ही वेजेस, उतने ही भाड़ा मिलता था, उस वजह से वो चीजों को, किसी भी चीज को उतनी ही क्वांटिटी में जितना वो हमेशा खरीदते थे उतना वो खरीद नहीं पा रहे थे, क्योंकि जो वेजेस थे, जो भाड़े थे, वो बढ़ाए नहीं गए थे और जो चीजें थी वो महंगी होते जा रही थी। इसके अलावा इन वर्कर्स की जो इनकम है वो सिर्फ और सिर्फ उनके वेज रेट पे ही डिपेंड नहीं करती थी। ये अकेला वेज रेट उनके लिए काफी नहीं था। यानी कि जो वेज रेट यानी कि जितना भी डिसाइड किया गया था कि वर्कर्स को जितना भाड़ा दिया जाएगा, जितना वेज दिया जाएगा, वो काफी अकेला इनफ नहीं था, बल्कि वो कितनी देर काम कर रहे हैं, यानी उनके एम्प्लॉयमेंट का जितना समय है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट था। वो कितने दिन काम कर रहे हैं उसके द्वारा ही ये पता लगाया जा सकता था कि वर्कर्स की डेली इनकम यानी कि एवरेज डेली इनकम कितनी है। तो इस चीज को समझिए स्टूडेंट्स कि अगर कोई वर्कर है, अगर वो सात दिन में से पांच दिन ही काम कर रहा है तो बाकी दो दिन उसको वेजेस नहीं मिलेंगे। तो सात दिन का अगर हमको इनकम निकालना है तो हमको पांच दिन की कमाई पे ही डिपेंड करना पड़ता था। तो इस तरीके से वर्कर्स का जो वेज है वो अकेला वेज रेट पे डिपेंड नहीं करता है, बल्कि वो कितने दिन काम कर रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। तो इस तरीके से जो ये एवरेज फिगर है, जो एवरेज डेली इनकम है, ये इन सब चीजों को छुपाती है कि जो बिजनेस है या बिजनेस के जो अंतर है या जो उतार चढ़ाव है, इस चीज को छुपा देती है। या आप इसको ऐसा भी बोल सकते हैं कि first world war के दौरान सब चीजों के प्राइस तो बढ़ रहे थे, लेकिन जो वर्कर्स के जो वेजेस थे, जो भाड़ा उन्हें मिलना चाहिए था, जो ग्रॉस वैल्यू थी, वो उतना उनकी इनकम नहीं हो पा रही थी, वो धीरे धीरे कम होते जा रही थी, गिरते जा रही थी। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।